आज का प्रस कॉन्फरेंस का जो अजेंडा है आज करनाटका का बीजेपीग हुकुमत इंडिपेंडेंट जो भी बॉड़ी है पोलिस डिपार्टमेंट है इसको यूज करते हुए मिस्यूज करते हुए स्टी पीए को टारगेट करने का हरास करने का काम कर लेकर है तो स्पेशली जो मैंगलूर सिटी कमिशनरेट जो बॉंडरी में बारा तारीक को पनंबुर पोलिस टेशन में एक एफ़ायार करते हैं पुआंका एक इनस्पेक्टर महेश प्रशाद पोलिस आफिसर महेश प्रश स्टी कमिटी मेंबर तो यह सारे एक कहानी है यह बनाया हूवा स्ट्री है इसमें कुछ भी नहीं है इसमें सिर्फ और सिर्फ इसमें पॉलिस आफिसर कुछ परसनल बेनिफेट के लिए कर ले करें कमिशनर जो पॉलिस कमिशनर जो है उदर का मंगलूर का कुछ परसनल गईन के लिए ये काम कर ले करें ये anti-constitutional है, इसको हम मजबत करते हैं, condemn करते हैं और जब इसका उपर हम हमारे party के जिमेदार DGP को मिलेते, ADGP को मिलेते ADGP को clear बताया कि क्योंकि Social Democratic Party of India कुछ भी आईसा करने के लिए हमारे directions नहीं है Already आपको मालूम है, Election Commissioner of India, Election Commissioner clear बताया कि HDP और popular front को कोई connectivity नहीं है, और 2010 से लेकर आप तक जो भी documentation, जो भी हिसाब किताब, जो election commission को देना है इन्हों मरब सही तरीके से दिये हैं, ये election commission of India का बयान है इसका बावजूद भी South Canada, मैंगूर City में ऐसा एक harassment हो रहा है हमारा office का उपर seal दालने का इसा इसको हम condemn करते हैं, और हम BJP हकुमत को एक बताते हैं कि आप जो ideologically हमारे face करो अईसा police को misuse करते हुए, police आपका जो power को misuse करते हुए, ऐसा harass करने में हम लोग डरने वाले नहीं है अगर हमारे से टकर करना है तो ideologically टकर करो ये चोड़के आपका police को use करते हुए harass करेंगे, harass करने का कोशिश करेंगे, हम डरने वाले नहीं है हम इसको face करेंगे और हम इसको question करेंगे जो भी F.I.R है हम कानूनी कारवाही भी करेंगे और दूसरा हम सारे political parties जितने भी political parties secular political parties ऐसा एक political parties को target करने का ये जो मामला है इसको सारे मिलकर आवाज उठाना है क्यूंकि ये एक democratic setup को एक threat है अगर एक political party independently ये लोग काम करने नहीं द देते हैं बोले तो क्या इस देश में democracy है क्या एक सरवाधिकार जैसा एक ruling एक undeclared emergency ऐसा है तो इसको हम condemn करते हैं और हम DGP करनाटका को हम appeal करते हैं कि ये सारे मामलात को तहकीकात होना चाहिए इसको एक inquiry होना चाहिए ऐसा एक story create करके ये क्या करना चाहते है उसमें 20 साल का एक लड़का जो हमारा district president का बेटा उनका भी इसमें fix किया गया है यूए पी एक कुछ भी crime नहीं हुआ एक assumption में करने वाले हैं वो करने वाले हैं ये assumption में और एक common sense जिन्हों ने बताएं कि popular friend ban होने के बाद भी ये लोग activities कर रहे हैं बोलकर ये common sense है एक LKG student को भी वालम है banned organization होने के बाद बैन होने के बाद कुछ भी अगर activities करेंगे illegal है ये लाका खिलाफ है इस सब को मालुम है कोई ऐसा जरुरत नहीं करेंगा बैन होके one week में ये सब नहीं करेंगा तो इसलिए हम आपका माद्यम से सरकार को करते हैं आइसा आप ढराने का कोशिश नहीं किये हम legally fight करेंगे और दूसरा डीजीपी करनाडा का कौम अपील करते हैं इसको एक तहकीकात होना चाहिए इसको एंक्वेरिक होना चाहिए फोरण इस F.I.R. को खारिज करने का या या इसको यूए पीए का कैंसल करने का ये सारे जो भी करवाही है और जो भी इसमें इनोसेंस है इसको इस केस से छोड़ने का ये कारवाही करना चाहिए